सो हेलो चवाटी, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। एंड हम आपके लिए लेके एक और नई वीडियो जिसके अंदर हम आपसे शेयर करने वाले हैं एक नया Lessonplan जो रहने वाला है हमारा टीचिंग ऑफ इंग्लिश का, ठीक है। और जो भी बच्चे वीडियो देख रहे हैं और उन सभी के लिए रहने वाली है ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल, ठीक है। तो ये रहने वाला हमारा टीचिंग ऑफ इंग्लिश, ठीक है। तो इसी के साथ आज हम यहाँ पे बात करेंगे Criticism Lessonplan के बारे में, ठीक है। और अगर हम बात करें Criticism Lessonplan की, तो Criticism Lessonplan कुछ अलग से चीज़ नहीं होती है। सबसे पहले तो आपको अपने माइंड में ये चीज़ जो है वो ऐड कर लेनी है कि Criticism Lessonplan कोई अलग से नहीं होती है, बल्कि मैंने जैसे आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताया था, और वह शायद इंग्लिश का, इंग्लिश का नहीं था, वो सोशल साइंस का था। तो मैंने बताया था कि Criticism Lessonplan में क्या होता है कि जो आपके सुपरवाइज़र होते हैं ना, मैम और सर, ठीक है, वो आपको क्या करते हैं वहाँ पे क्रिटिसाइज़ करते हैं, ठीक है, कि आपकी यहाँ यहाँ पे ये जो है वो वीक पॉइंट वीकनेसेस हैं, ठीक है, और यहाँ यहाँ पे आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो किन किन चीज़ों पे आपको फोकस करना है वो सारी चीज़ें आपको बताई जाती हैं। और ये कोई अलग से चीज़ नहीं होती है कि Criticism Lessonplan कोई अलग से चीज़ होती होगी, तो ये बिल्कुल भी वैसा नहीं है। ये टोटली बेस्ड हो सकता है हमारा आरसीएम अप्रोच के बेस्ड पर हो सकता है, ठीक है, हर्बेशियन अप्रोच के बेस्ड पर हो सकता है, या फिर हमारा कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच का बेस्ड पर भी हो सकता है। तो इन तीनों अप्रोच में से किसी भी अप्रोच पर हो सकता है, स्टेप्स हमारे सेम रहेंगे, ठीक है। और Criticism Lessonplan आपका बेस्ट Lessonplan होता है, ठीक है, एक टाइप का, कि आप इसको जो है वो फाइनल टीचिंग प्रैक्टिस के लिए भी, जो आपका फाइनल टीचिंग प्रैक्टिस होगा उसके लिए भी आप इसको जो है वो रेडी कर सकते हो या फिर रख सकते हो। तो आप कोई ऐसा टॉपिक सेलेक्ट करते हो इसके लिए जो कि आपको बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट जिसमें आपका है, मतलब जिसमें आप जो है वो समर्थ हैं, यानी उसका कर सकते हो आप उसके बारे में। और इसमें क्या होता है कि मैंने बता दिया कि इसमें आपके सुपरवाइज़र मैम और सर जो भी होंगे वो आपको ऑब्जर्व करेंगे, वहाँ पे आपकी गलतियाँ निकालेंगे, आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे, तो इसीलिए इसका नाम पड़ गया Criticism Lessonplan. तो बाकी अप्रोच हमारी सेम रहेगी, जैसे हमारा आज का रहने वाला है class-8 और सब्जेक्ट रहने वाला है इंग्लिश, और बाकी वही रहता है हमारा जो आरसीएम अप्रोच के स्टेप्स होते हैं, जैसे आइडेंटिफिकेशन डेटा रहता है, रोल नंबर आ जाएगा, सब्जेक्ट, क्लास, टॉपिक, सब टॉपिक है आपका, ठीक है, लाइफ हो गया, या फिर आप सब टॉपिक तो हमारा वही है। और यहाँ पे ना, ठीक है, एस्पेक्ट भी आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है, टॉपिक के बाद आपको एस्पेक्ट भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। एस्पेक्ट आपका जैसे प्रोज हो गया, पोइम हो गया, ठीक है, या फिर ड्रामा हो गया, यानी प्ले हो गया, तो वो भी आप जो है वो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ड्यूरेशन हमारा वही रहता है फोर्टी मिनट्स, जितना एक जनरल लेक्चर का जो ड्यूरेशन होता है, और डेट आपका वही रहेगा जिस दिन आप इस लेसन को डिलीवर करोगे।
उसके बाद हम बात करें, हमारा बी स्टेप रहता है, ठीक है। और बी स्टेप के अंदर जैसे आप सबको पता है क्या होता है हमारा, यहाँ पे हम देखते हैं इनपुट, ठीक है। और इनपुट के अंदर हमारे जिसको बोलते हैं कि अपन क्या क्या निवेश करने वाले हैं। B one point teaching points हमारे रहेंगे कि किस किस बिंदु का हम जो है वो शिक्षण करने वाले हैं। तो सबसे पहले reading of the prose passage from from life, जो हमारी प्रोज है उसके जो भी पैसेजेस हैं उनको रीडिंग करना, ठीक है। और न्यू वर्ड्स को जो है वो ऐड करना to the active vocab of the student, और ऐसे भी बोल सकते हो to add new words to their vocab, ठीक है। और practice in the use of English language from the passage, ठीक है। तो जो भी पैसेज में हमें इंग्लिश लैंग्वेज दिखेगी उसका हमें उपयोग करना, ठीक है। जैसे कोई न्यू वर्ड्स दिख के उनके ऊपर सेंटेंसेस बनाना, और एक्सप्लेनेशन ऑफ द पैराग्राफ या पैसेज जो भी हम पढ़ेंगे उसकी एक्सप्लेनेशन देना बच्चों को। तो ये हमारे टीचिंग पॉइंट्स रहने वाले हैं, ठीक है, कि हम इस किसके बारे में पढ़ने वाले हैं। आप इसमें और भी ऐड कर सकते हो कि क्वेश्चंस पढ़ना, ठीक है, ग्रामर वर्क हो गया जैसे, उसके बारे में भी बच्चों को पढ़ाना, ये हमारे क्या रहेंगे, टीचिंग पॉइंट्स रहेंगे कि इनके बारे में भी हमको वहाँ पे करना है। तो इसमें आप ऐड कर सकते हो। देन आ जाएगा हमारा ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द लेसन, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव्स मीन्स क्या क्या उद्देश्य रहेंगे हमारे इस पाठ के। लेसन का मतलब क्या होता है, पाठ, ठीक है। तो इस पाठ के हमारे क्या क्या उद्देश्य रहेंगे। तो सबसे पहले देखो, अगर हम बात करें तो बच्चों के अंदर जो है वो लिंग्विस्टिक स्किल्स का विकास करना, ठीक है। जो जो अलग अलग लिंग्विस्टिक स्किल्स होती हैं, जैसे आप सबको पता है लिंग्विस्टिक स्किल्स कौन कौन सी होती है हमारी, रीडिंग हो गया, राइटिंग हो गया, ठीक है, और क्या होता है, लिसनिंग हो गया, और last one is the speaking, ठीक है। तो इन सभी स्किल्स का जो है वो बच्चों के अंदर विकास करना और बच्चों को इतना योग्य बनाना कि वो पढ़ सकें प्रोज के पैसेज को प्रॉपरली विद प्रॉपर प्रोनाउंसिएशन के साथ, ठीक है। और वो भी आप ऐड कर सकते हो with proper pronunciation, accent, fluency, stress, gestures, यानी प्रॉपरली बॉडी लैंग्वेज का यूज़ करना। तो उन सभी चीज़ों का उपयोग करके बच्चे जो हैं वो पैसेज को पढ़ सकें, इतना योग्य बनाना और समझ के साथ जो है वो चीज़ों को कर सकें। And enable the students to add new words in their active vocabulary from the passage. तो जो हम पैसेज पढ़ा रहे हैं उसमें जो न्यू न्यू वर्ड्स आ रहे हैं उनको भी ऐड करना या उनका एडिशन करना टू देयर एग्जिस्टिंग जो वोकैब है, ठीक है, मतलब उनकी वोकेबलरी के अंदर। उसके बाद आ जाएगा हमारा बी थ्री स्टेप जो हमारा रहता है एक्सपेक्टेड बिहेवियरल आउटकम, ठीक है। एक्सपेक्टेड बिहेवियरल आउटकम का मतलब क्या होता है, ये एक्सपेक्टेड बिहेवियरल ऑब्जेक्टिव्स नहीं होते हैं, एक minute, objectives of the lesson हो गए, ये एक्सपेक्टेड बिहेवियरल ऑब्जेक्टिव्स नहीं होता, गलत लिखा हुआ है ये, ये एक्सपेक्टेड बिहेवियरल आउटकम होता है, ठीक है।
यानी अपेक्षित व्यवहार में क्या परिणाम रह सकते हैं, ई बी ओ एस ई कहते हैं इसको हम। और इसका मतलब क्या होता है, एक्सपेक्टेड बिहेवियरल आउटकम, यानी अपेक्षित व्यवहार में क्या क्या परिणाम रह सकते हैं कि जब हम ये लेसन पढ़ा देंगे बच्चों को तो बच्चों के अंदर ये चीज़ें सारी आ जाएंगी, या बच्चे इस करने, इसको करने के योग्य हो जाएंगे, सक्षम हो जाएंगे। तो हम अपेक्षा कर सकते हैं, यानी एक्सपेक्ट कर सकते हैं बच्चों से। जैसे जो लर्नर होगा या स्टूडेंट्स होंगे वो रिकॉल कर पाएंगे करेक्ट प्रोनाउंसिएशन ऑफ वर्ड्स, ठीक है, और वो रिकॉग्नाइज कर पाएंगे the meaning of new words, है ना, उनके बारे में मीनिंग जो है वो बता पाएंगे। तो ये हमारा नॉलेज हो जाएगा। लर्नर जो है वो एग्जाम्पल्स दे पाएंगे, ठीक है, और सेंटेंसेस को फ्रेम कर पाएंगे न्यू वर्ड्स को यूज़ करके, तो that is understanding. और वो प्रिडिक्ट कर पाएंगे about the climax end of the lesson, that is application. और learners is able to, learner is नहीं होगा यहाँ पे, learner will be able to, able to synthesis his ideas in a composition, मतलब वो नए नए आइडियाज़ भी बता पाएंगे, ठीक है, जो इसके रिलेटेड होंगे, वो ऐसे करके भी बता सकते हैं कि ऐसा हो सकता था या ऐसे होगा आगे, ठीक है। तो that is creativity, मतलब अपने, अपनी जो विचार हैं, आइडियाज़ हैं, वो भी दिखा पाएंगे। Then आ जाएगा हमारा टीचिंग एड्स, यानी शिक्षण सहायक सामग्री, ठीक है। तो किस किस चीज़ का हम जो है वो जब हम शिक्षण कर रहे हैं तो वहाँ पे क्या क्या हम सामग्री का यूज़ कर रहे हैं। तो इसमें हमारे दो टाइप्स के टीचिंग एड रहते हैं। एक तो हमारा क्या होता है, जर्नल होता है, ठीक है, जर्नल टीचिंग एड्स रहते हैं जो सामान्य टीचिंग एड्स होते हैं हमारे, ठीक है, जो एक जर्नल क्लासरूम के अंदर अपरेटस अवेलेबल होते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ पे लिख रखा है यूजर क्लासरूम टीचिंग अपरेटस, तो ये हमारे जर्नल हो जाएंगे। और ये पिक्चर, फोटोज़ या फिर चार्ट हो गया, ठीक है, अगर मॉडल बनता है तो मॉडल हो गया, ये हमारे आ जाएंगे किसके related, that is specific teaching aid. तो ये आप ऐड कर सकते हो। स्पेसिफिक मीन्स विशेष टीचिंग एड, यानी विशेष शिक्षण सहायक सामग्री, और ये हमारी रेलिवेंट होती है टू the topic, जो भी हम टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं ये उसी के रेलिवेंट होती है हमारी, ठीक है। ये उसी स्टोरी को, उसी प्रोज को या उसी पोइम को डिपिक्ट करती है जो हम पढ़ाने वाले हैं। तो that is हमारा स्पेसिफिक टीचिंग एड। आप इसको दो में डिवाइड कर सकते हो और फिर आगे लिख सकते हो ये वाली चीज़ें, ठीक है। जनरल के अंदर ये लिख दोगे और फिर इसके अंदर आप और भी एक ऐड कर सकते हो, जैसे यूजर क्लासरूम टीचिंग अपरेटस। तो इसके अंदर क्या क्या आएगा हमारा, अगर हम बात करें तो हमारा जैसे चाक हो गया, ठीक है, डस्टर हो गया, पॉइंटर हो गया, ब्लैक बोर्ड हो गया, और भी आप जो वाइट बोर्ड यूज़ कर रहे हो, तो वो सारी चीज़ें हमारी आ जाएंगी किसके अंदर, जर्नल टीचिंग एड्स के अंदर, ठीक है। और स्पेसिफिक मैंने आपको बता दिया। Then आ जाएगा हमारा सी स्टेप, जो कि होता है हमारा प्रोसेस यानी प्रक्रिया, ठीक है, हिंदी में हम इसको कहते हैं प्रक्रिया। और इसके अंदर हमारा सी वन आता है मोटिवेशन, ठीक है। तो मोटिवेशन को हम कहते हैं अभिप्रेरणा, ये आप सबको पता होगा।
और अभिप्रेरणा का हमारा क्या उद्देश्य होता है भाई मोटिवेशन। तो आप इससे पहले ना एक लाइन ऐड कर सकते हो यहाँ पे, और वो लाइन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। जैसे हमारा ये मोटिवेशन है तो यहाँ पे यहाँ पे लिख सकते हो कि in order to create interest, ठीक है। तो इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए, इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए अमंग स्टूडेंट्स, ठीक है, या फिर उनका टू टेस्ट, आप और भी कर सकते हो to test their previous knowledge, ठीक है, to test the previous knowledge जो होगा बच्चों का, उसको टेस्ट करने के लिए प्यूपल जो हमारा टीचर होगा वो कुछ मोटिवेशनल प्रश्न पूछेगा बच्चों से, ठीक है। तो ऐसे लिख सकते हो, in order to create interest among students और to test the previous knowledge the pupil teacher will ask some motivational question to students, ठीक है। देन आपके जो है वो क्वेश्चंस आ जाएंगे यहाँ पे, ये लाइन ऐड कर लेना यहाँ पे, ठीक है। जैसे हमारा यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछ दिया हुआ कि लाइफ क्या है, ठीक है। तो बच्चे बोलेंगे to us life is breathing, हमारे लिए लाइफ जो है वो सांस लेना हो गया, ठीक है, और ईटिंग फूड हो गया, है ना, वर्ल्ड को देखना, ये हमारे सारे हमारे लिए क्या हो गया, लाइफ हो गया। तो उसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन आ जाएगा कि क्या आपने विंड को देखा है कभी? तो बच्चे बोलेंगे नहीं, विंड को हम जो है वो देख नहीं सकते, लेकिन हम फील कर सकते हैं इसको, तो एफ डब्ल्यू एल, ठीक है। और डज विंड टॉक, क्या विंड बातें करती है? तो बच्चे बोलेंगे नहीं, है ना। उसके बाद हमारा आ जाएगा एक और क्वेश्चन कि among the moon and star which one has its own light. तो अपनी यानी मून और स्टार अगर हम बात करें तो इनमें से किसकी अपनी लाइट होती है? तो बच्चे बोलेंगे स्टार की अपनी लाइट होती है, लेकिन मून की अपनी लाइट नहीं होती है, वो रिफ्लेक्ट करता है जो लाइट उसने ऑब्जर्व की होती है सन को, सन से, है ना। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो A B O A B S O R V E D, है ना, अब्जॉर्ब्ड सनलाइट जो भी होती है, ठीक है। उसके बाद हमारा आ जाएगा अनाउंसमेंट ऑफ द टॉपिक. तो अभी हमारा जो विषय है उसकी हम घोषणा कर देंगे, है ना। तो बच्चों को बोलोगे कि बच्चों आज हम जो है वो पढ़ने जा रहे हैं, we shall study about the views of different natural things about the life, and इसी के साथ जो अपना टॉपिक है आप प्रोज लाइफ वो अनाउंस कर दोगे, एंड uh, इसी के साथ जो है वो आप यहाँ पे टॉपिक का नाम जो है वो ब्लैक बोर्ड पे लिख दोगे, ठीक है। तो ये आप सबको पता है कि कैसे लिखना है यहाँ पे। देन आ जाएगा प्रेजेंटेशन। तो प्रेजेंटेशन की बात करें तो यानी प्रस्तुतिकरण, तो अभी आप चीज़ों को प्रेजेंट करोगे तो इसमें हमारे तीन चार बनते हैं बेसिकली। एक में हमारा रहता है कंटेंट शुरू में, ठीक है, तो कंटेंट रहता है, फिर हमारा पीपल टीचर एक्टिविटी रहता है, स्टूडेंट की गतिविधियाँ रहती हैं, ब्लैक बोर्ड सारांश रहता है यानी श्याम पर सारांश।
पीपल टीचर जो है वो बच्चों को बोलेगा कि अपनी बुक का पेज नंबर नाइन निकालो और बच्चे जो है वो पेज नंबर नाइन जो है वो निकालेंगे, यानी प्रोज़ हमारी लाइफ जो है उसको निकालेंगे बच्चे और ब्लैक बोर्ड पे आप जो है वो लाइफ लिख दोगे, यानी ये पहले लिख दिया होगा जब आपने टॉपिक को अनाउंस करा होगा। उसके बाद अभी कुछ गतिविधियाँ होंगी, जैसे सबसे पहले पीपल टीचर जो है वो मॉडल रीडिंग करेगा, यानी खुद पढ़ेगा, ठीक है। बच्चों को आप बोलोगे कि पेज नंबर निकाल नाइन निकालो and I will read for you and you have to listen me carefully, ठीक है, एंड अटेंटिवली, आपको मुझे ध्यानपूर्वक सुनना है। तो बच्चे जो है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे और uh, आप जो है वो पीपल टीचर रीड करेगा पैराग्राफ को विद प्रॉपर प्रोनाउंसिएशन, है ना। तो यहाँ पे सिर्फ प्रोनाउंसिएशन ऐड नहीं करना है, यहाँ पे आप और भी ऐड कर सकते हो विद प्रॉपर प्रोनाउंसिएशन। स्ट्रेस हो गया, स्ट्रेस ज़रूरी होता है ना, स्ट्रेस मीन्स पर्टिकुलर किसी वर्ड को जोर देना, जैसे कोई नया वर्ड आ रहा है या फिर कोई पर्टिकुलर कोई लाइन आ रही है तो उस पर आप ज़्यादा स्ट्रेस दे सकते हो। प्रॉपर गेस्चर यूज़ करना, ठीक है, गेस्चर मीन्स बॉडी लैंग्वेज का यूज़ करना, जैसे हैंड मूवमेंट्स हो गया, इधर से उधर मूवमेंट करना, है ना, एक जगह खड़े होकर बुत बन के थोड़ी ना पढ़ाते हैं ना, ये आप सबको भी पता है। उसके बाद बच्चे, आप यहाँ पे स्टूडेंट की एक्टिविटी क्या रहेगी हमारी कि बच्चे जो है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे, तो बच्चे यहाँ पे लिसन केयरफुली ऐसे करके लिख सकते हो आप, लिसन केयरफुली एंड अटेंटिवली। लिखा क्या हुआ है यहाँ पे, students will make note of the pronunciation of records, use the stress and intonation. तो ये बच्चे ध्यानपूर्वक सुनेंगे, इसको लिखने की आपको ज़रूरत यही है यहाँ पे, क्योंकि बच्चे अब प्रोनाउंसिएशन को नोट थोड़ी ना कर सकते हैं, गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, इसको रहने देना आपने। तो बच्चे जो है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे, ठीक है, टीचर को कि क्या क्या बोल रहा है, किस पे ज़्यादा स्ट्रेस दे रहा है, किस पे ज़्यादा वो जो है वो कैसी उसकी प्रोनाउंसिएशन है और कैसे वो बॉडी लैंग्वेज यानी गेस्चर का यूज़ कर रहा है, वो सारी चीज़ें ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख भी सकते हो लिसन यानी स्टूडेंट की एक्टिविटी है तो लिसन केयरफुली एंड अटेंटिवली, और प्लस ऑब्जर्व करेंगे वो टीचर की एक्टिविटीज़ को। ऑब्जर्व, ऑब्जर्व नहीं होगा ये, सॉरी, ऑब्जर्व, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा O B S C R V, observe करेंगे वो प्यूपिल जो हमारा टीचर होगा, P U P I L है, ठीक है। प्यूपिल टीचर को ऑब्जर्व की करेंगे उसकी एक्टिविटीज़ जो जो भी हैं, कैसे वो मूवमेंट्स कर रहा है, कैसे वो किस वर्ड पे वो स्ट्रेस दे रहा है। अब हमारा सेकंड स्टेप क्या रहता है, इंडिविजुअल रीडिंग बाय स्टूडेंट्स, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या होता है हमारा कि पीपल टीचर जो है वो बच्चों को बोलेगा कि आप जो है वो वन बाय वन करके अभी आप जो पैसेज वो है वो पढ़ोगे, ठीक है। और ये यहाँ पे लिखा हुआ था pupil teacher will ask two to three students to read. आप बोल सकते हो रैंडमली, ठीक है, चार बच्चों से भी रीडिंग करवा सकते हो, पाँच से भी करवा सकते हो। यहाँ पे लिखा है passage one by one and will attend Attend the reading pronunciation and make necessary correction. तो ये मैंने आपको बता दिया कि वो जो पीपल टीचर होगा वो बच्चों को ध्यान से देखेगा कि कैसे वो प्रोनाउंस कर रहे हैं, किस वर्ड पे वो स्ट्रेस दे रहे हैं, और अगर उनको लगता है पीपल टीचर को कि हाँ बच्चा यहाँ पे गलती कर रहा है तो आप वहाँ पे सुधार करोगे। And the mispronunciation words will be detail, क्या लिखा हुआ है, drilled wherever necessary. Drill क्या होता है कि अगर कोई वर्ड है, शब्द है, तो उसको बच्चा सही से प्रोनाउंस नहीं कर रहा है तो उसको बार बार वो बोलेगा कि बार बार रिपीट करो, उसको सही से वो रिपीट कराएगा और उसकी प्रोनाउंसिएशन ठीक करेगा। यानी पीपल टीचर उसको बोलेगा कि आप ये गलत बोल रहे हो। The students will do the individual reading, तो बच्चे जो हैं वो one by one individual reading करेंगे। देन आ जाएगा हमारा next, that is a new words, है ना, तो नए शब्द। तो नए शब्द जो पीपल टीचर है वो एक्सप्लेन करेगा meaning of new words with the active participation of student. और आप ऐसे भी बोल सकते हो कि बच्चों एक एक करके पहले किसी को उठा सकते हो कि ब्लैक बोर्ड पे आओ, ठीक है, और या फिर आप फ्लैश कार्ड जो भी आप लेके गए हो, ठीक है, फ्लैश कार्ड्स किस लिए होते हैं, न्यू मीनिंग जो वर्ड्स होते हैं उनके मीनिंग बताने के लिए। फ्लैश कार्ड पे दरअसल होता क्या है कि एक साइड पिक बनी होती है, ठीक है, बच्चों को आप जो है वो पिक दिखाते हो, जैसे कोई शब्द है हमारा, जैसे हमारा कंपेनियन हो गया, ठीक है, तो आप इसकी एक कोई पार्टनर की पिक ले जाओ, जैसे कोई एक पिक है वो डिपिक्ट कर रही है जिसमें एक कोई चीज़ है और दूसरा उसका पार्टनर है, तो बच्चों से आप पूछ सकते हो कि ये क्या है, ये पिक क्या डिपिक्ट कर रही है, तो बच्चे बोलेंगे कि ये इसका सहयोगी है ना, या ऐसे स्टूडेंट, दो स्टूडेंट की पिक ले जाओ जिसमें एक स्टूडेंट दूसरे की हेल्प कर रहा है, है ना, या फिर एक क्लास के अंदर दो बच्चे एक डेस्क पे बैठे हो उनकी पिक दिखा सकते हो और पूछ सकते हो ये क्या कर रहे हैं, तो या फिर ये पिक क्या डिपिक्ट कर रही है, तो बच्चे बोलेंगे कि ये पिक डिपिक्ट कर रही है कि यहाँ पे दो स्टूडेंट जो है वो आपस में बैठे हुए हैं, तो इट मीन्स वो क्या हुए, ये अपने यानी उसके फेलो हुए आपस में, है ना। तो ऐसे करके आपको मीनिंग बच्चों को बताने होते हैं। फिर आप बच्चे को बोल सकते हो, जो भी आप बच्चा ब्लैक बोर्ड के सामने आपने बुलाया होगा उसको बोलोगे कि इसके ऊपर आपको जो है वो सेंटेंस बनाना है, ठीक है, तो ये आप बच्चों से पूछ सकते हो। तो यहाँ पे स्टूडेंट ध्यान से सुनेंगे, एक्सप्लेन करेंगे न्यू वर्ड्स एंड नोट करेंगे, ठीक है, नोटबुक पे, और जैसे ये कुछ न्यू वर्ड्स दे रखे हैं आप ये ऐड कर सकते हो अपने उसमें। और उसके बाद जो है वो यहाँ पे लिख रखा है the pupil teacher will ask the students to make sentences, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। सेंटेंसेस बनाने को भी आप पूछ सकते हो, ठीक है, बच्चे जो है वो सेंटेंसेस बनाएंगे, ब्लैक बोर्ड पे आके बना सकते हो, या ब्लैक बोर्ड पे आके अगर बच्चों को बुलाओगे, यहाँ पे अगर लाइन ऐड कर दोगे कि ब्लैक बोर्ड पर बनाओगे बच्चों को, यानी सेंटेंसेस ब्लैक बोर्ड पे लिखने आके, तो इससे क्या हो जाएगा, हमारा एक और कंपोनेंट कवर हो जाएगा, वो क्या होता है हमारा active participation of the student हो जाएगी, ठीक है।
एक्टिव पार्टिसिपेशन हो जाएगी किसकी, स्टूडेंट्स की। तो इससे हमारा जो लेक्चर है वो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा। देन आ जाएगा हमारा ये कुछ न्यू वर्ड्स हो गए हमारे। अब जो है हमारा इसके बाद क्या स्टेप रहता है, दैट इज़ द एक्सप्लेनेशन, ठीक है। तो अभी पीपल टीचर जो है वो जो भी उन्होंने पढ़ा उस स्टोरी प्रोज की जो है वो बच्चों को क्या देगा, एक्सप्लेनेशन देगा, ठीक है, एक डिटेल के अंदर कि आज हमने ये पढ़ा इस प्रोज के अंदर इस चीज़ के बारे में था। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे नहीं लिखनी होती हैं, ठीक है। सिंपली आपको क्या लिखना है कि the pupil teacher will explain in detail and short about the summary, है ना, ऑफ द प्रोज, जो भी उसने पढ़ा है उसके बारे में वो शॉर्ट में बता देगा बच्चों को, ठीक है। तो ये चीज़ें लिखनी नहीं होती हैं आपको सारी कि हाँ इसने ये ये बोला होगा। फिर बच्चों को क्या बोलेगा वो, साइलेंट रीडिंग करो अभी, ठीक है। तो पीपल टीचर जो है बच्चों को बोलेगा कि साइलेंट रीडिंग करो कितने, फाइव टू टेन मिनट्स के लिए। तो ये आप लाइन लिख दोगे यहाँ पे, बच्चे जो है वो साइलेंटली पढ़ेंगे। अगर उनको कहीं पे प्रॉब्लम आती है तो वो पीपल टीचर से पूछेंगे और पीपल टीचर जो है वो उनको बताएंगे। देन आ जाएगा लैंग्वेज आइटम्स। तो लैंग्वेज जो जो उसमें आया होगा, ठीक है, वो आप कर सकते हो। जैसे सेंटेंसेस आ गया कोई, या फिर कोई न्यू वर्ड आ गया, ठीक है, या फिर कोई ग्रामर वर्क आ गया, तो वो आप जहाँ पे ऐड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हमारा आ जाएगा कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन, ठीक है, अगर कोई है तो वो भी आप जो है वो बच्चों से पूछ सकते हो। देन आ जाएगा हमारा क्लोजर, ठीक है। तो क्लोजर में हमारा क्या होता है, समराइजेशन होता है एक टाइप का ओवरऑल, ठीक है। जैसे जैसे स्टूडेंट्स आज हमने पढ़ा the perception of star and moon and about the life और इन आवर टू डेज क्लास, और बाकी हम कल करेंगे, ठीक है। That's all with to that's all with today या that's all for today and rest we will continue tomorrow. तो ऐसे करके आप एंड कर दोगे, ठीक है। और उसके बाद हमारा रहता है आउटपुट। आउटपुट मीन्स परिणाम, ठीक है। तो अभी हमारा जो वास्तविक सीखने का क्या परिणाम रहा, ठीक है, यानी जिसको हम आर एल ओ भी बोलते हैं, ठीक है, यानी रियल लर्निंग आउटकम्स। तो इसमें हमारा क्या होता है कि सबसे पहले बच्चों को आप यहाँ पे क्वेश्चंस पूछ सकते हो, ठीक है। तो रियल लर्निंग आउटकम्स मतलब इसमें आप एक लाइन ऐड कर सकते हो कि टू टेस्ट द अंडरस्टैंडिंग, यानी टेस्ट बच्चों की अंडरस्टैंडिंग प्लस नॉलेज जो उन्होंने अटेन करा, जो भी आज उन्होंने सीखा किससे, जो हमने आज पढ़ाया उनको, तो उसको टेस्ट करने के लिए हम उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं या फिर मैच द कॉलम पूछ सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे कुछ मैच इन द कॉलम्स हैं, जैसे कंपेनियन क्या होता है, इसका क्या होगा इनमें से, ठीक है, और फिर इंटाइटी क्या होता है, ठीक है, तो ये आप कैप्टिविटी क्या होता है और डिग्निटी क्या होता है, तो ये सारी चीज़ें आपको मैच करनी है, बच्चों से आप पूछोगे। फिर आप बच्चों से बोलोगे कि डिग्निटी जो वर्ड है शब्द है जो, इसको आपको सेंटेंसेस बनाना है, यानी इसके ऊपर आपको सेंटेंस बनाना है अपनी लैंग्वेज में। और व्हाट इज़ लाइफ क्या है according to the moon moon के अकॉर्डिंग ये हमारे जो है वो लेसन से क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है, जो हमारा प्रोज है उसमें से क्वेश्चन आ जाएंगे। तो ये सारे क्वेश्चन आप बच्चों से पूछोगे। देन लास्ट में आप बच्चों को क्या दो दोगे, होम असाइनमेंट, ठीक है। तो home assignment is just nothing, इसमें आप घर के लिए कुछ काम दे दोगे बच्चों के लिए, जैसे describe in your words what is life according to you, ठीक है, और read today taught content at home, जो भी आज हमने पढ़ाया है वो आपको घर पे रीड करके आना है, ठीक है। तो ये हमारा क्या रहेगा, होम यानी गृह कार्य जिसको हम बोलते हैं। तो इसी के साथ हमारा हो जाएगा lessonplan कंप्लीट, ठीक है। और फिर भी अगर आपको कहीं लगता है कि कहीं दिक्कत आ रही है तो आप अपनी क्वेरी जो है वो एक बार कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर रखिएगा, ठीक है। हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, पूरी हेल्प करेंगे आपकी। और आप विजिट कर सकते हैं प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट के अंदर आपको मैक्सिमम lessonplan अपलोडेड मिल जाएंगे। और ये Criticism Lesson Plan कुछ नहीं होता है, ठीक है, आप किसी भी अप्रोच का यूज़ कर सकते हो उसको बनाने में। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day. और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है आप लोगों ने, अगर आपकी हेल्प हो रही है तो, और वीडियो को लाइक कर दिया करो। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, हैव अ गुड डे।